देखे सरकार ने सम्विदान पर वार किया है चात्रा चात्राओं पर चात्र पर वार किया है अमला किया है यह हमारी देश की आत्मा पर हमला है नौजवान है और देश की आत्मा होती है उसको प्रदर्शन करने का अधिकार है अवाज उठाने का हक है यह हक उसको सम्विधान ने दिया है जब सरकार इस तरह से विश्व विद्याले के अंदर खुस कर चात्रों पर वार करती है मैं मां हूँ यह बच्चे मेरे बच्चों की उमर के हैं विश्व विद्याले पढ़ने के लिए जाते हैं शिक्षा लेने के लिए जाते हैं आप इनकी लाइबरी में घुसे हैं इने वहाज एक घसीट के आपने पीता है के लिए लड़ेगा इस सरकार की ताना शाही के खिलाफ लड़ेगा जबाब मांगेगा और शाटर शाटराओं के साथ ठढ़ा रहेगा प्रदान मंत्री जी जो महिलाओं पर रोज रोज अत्याचार हो रहा है उस पर बोले रोजगार पर बोले जो कल यहां विश्रे ध्याले में हुआ इस पर बोले किसकी सरकार ने पीटा उन बच्चों को इन चीजों पर बोले प्रदान मंत्री जी आज तक उसके बारे में क्यों नहीं बोले हैं उनकी पार्टी के विधायक ने एक मासूम लड़की का बलात कार किया उसके बारे में प्रदान मंत्री आज क्यों नहीं बोले हैं आज विजय दिवस है आज बंगलादेश का जो जंक था उसमें हमें विजय मिला था तमाम लोग शहीद हुए उसके लिए उनकी शहादत इस लोक तंत्र के लिए हुई इस सबमिधान के लिए हुई किस देश के लिए हुई ये हमारा देश है, आपका देश है, उन बच्चों का देश है जिनको आपने कल पीटा, उन महिलाओं का देश है, जिन पर अर्थियाचार होता है, हम सब को एक जुट होकर इस सरकार के खिलाफ अबाद उठानी चाहिए, क्योंकि ये सरकार गलत कर रही है, ये एक सम्विधान के एक दम खिलाफ है, सम्विधान को नश्च करने का एक तरीका है, एक जरिया है, हर हिंदुस्तानी को इसके खिलाफ लड़ना चाहिए,